गोवा हाटी में बारिस के वज़े से दूसरे टिरॉंटी मेच का बदला टाइम अब इतने बज़े सुरू होगा मेच लाइव यहां दोस्तो भारत अफरिका के बीच होने वाले दूसरे टिरॉंटी को लेकर इस वक्त की बड़ी खबर निकल कर सामने आ रही है जहां पर बारिस के वज़े से मेच की टाइमिंग में बदलाव किया गया है दोस्तो आखिर यह मेच अब कितने बज़े सुरू होगा और कितने ओभर का होगा बताएंगे पूरी खबर तो इस वीडियो को लाश्ट तक जरूर देखेगा और अगर आप भी चाहते हैं आज का मेच हो तो एक लाइक जरू करें तो चलिए आपका ज़्यदे समय न गवाते हुए इस वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तो भारत और सौथ अपरिगा की बीच आज T20 सीरीज का दूसरा मेच होना है इस मेच को लेकर फैंस काफी उस्सूख है क्योंकि ढ़ाई साल बाद गोहाटी में फिर से क्रिकेट लोटा है इससे पहले जनवरी 2020 में भारती टेम यहां मकाबला खेनली के लिए आई थी हाला कि उस मकाबले का जो हाल हुआ वही खत्रा इस बार ही मन रहा है बात हो रही है मौसम की जो आज होने वाले मेच पर अपनी ट्रेडी नजरे लगाए हुए है दोस्तों गोहाटी के बरसा पार क्रिकेट इस्टोडियाम में आज तक सिर्फ तीन बार क्रिकेट मेच आवजित किया गया है जिसमें एक मेच बारिस के काहरान सुरु दक नहीं उस्तरका था अब आज भारसत अफरिका मकाबले से पहले आसमन पर छाय बादलों ने आज़ोको और फेंस को फिर से ढ़ाई साल पहले वाली चिंता में डाल दिया है इस मेच के लिए पहले ही सभी ट्रिकाट बिक चुकी है और ऐसे में फेंस किसी भी हाल में एक्सन लेखना चाहेंगे मौसम विभाग के हवाले से बताया है कि रईवार को गोवाहाटी में आंसी ग्रूप से बादल छाय रहने का अनुमान है इतना ही नहीं आसंका ये भी है कि साम के वक्त बादलों के जोदार गरत के साथ कुछ मौकव पर बारिस भी हो सकती है वो ही मौसम के जानगरी देने वाली वेफसाइट एक्क्योवेदर का अनुमान है की बारिस साम पांच बजे के आसपास हो सकती है जबकि बाकी समय बादल चाहे रहेंगे दोस्तों ये मेच साम साथ बजे सुरू होना है और ऐसे में अगर उसके आसपास बारिस होती है तो मेच पर इसका असर पढ़ने का खत्रा है हालकि आज़कों ने कहा है कि उन्होंने बारिस कारण समय बरबादी को कम करने के लिए सभी अंतजाम किये है असम क्रिकेट संग ने अमरिका से दो बहुती हलके पीश कबर मंगवाए है भारती क्रिकेट कंट्रोल बोड भी चाहेगा कि बारिस की इस्तिती में नागपूर जैसे हालत ना हो जहां बारिस रुकने के काफी देर बाद भी गिले मैदान के करण मेच वक्त पर सुरू नहीं सका था भारत और आश्टिलिया का वो मेच धाई घंटे की देरी से सुरू हुआ और सिर्फ आठट ओबरो का मकाबला खेला गया वशे दोस्तों कहा जा रहे कि बारिस के वज़े से इस मेच में देरी होगी अब ये मेच 7 बज़े के बज़ाए 9 बज़े सुरू किया जाएगा और ओबर कटूति की गई है जिसके वज़े से 15-15 ओबर के ही मेच खेले जाएंगे